आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके December 2023 के रिवैल्यूएशन के RESULT के बारे में, जिसके ऊपर काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने कमेंट सेक्शन में कमेंट किया है, उनका रिवैल्यूएशन का RESULT काफ़ी दिनों से अपडेट नहीं किया जा रहा है। तो आज की वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए IMPORTANT है जिन्होंने रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरा है। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं और जैसा कि आप इस समय स्क्रीन पर देख भी पा रहे होंगे कि आपके लिए जो रिवैल्यूएशन की लास्ट अपडेट आई थी वो 6 अप्रैल 2024 को आई थी। आज आप जानते हैं कि 6 मई 2024 है, तो पूरा एक महीने का समय बीत चुका है, आपके लिए रिवैल्यूएशन की अपडेट यहाँ पर नज़र नहीं आ रही है। बीच में आप जानते हैं कि 5 से 10 दिनों के लिए ऐसा हो गया था कि रिवैल्यूएशन का जो लिंक है वो भी आपके लिए ओपन नहीं हो रहा था। अब रिवैल्यूएशन का लिंक ओपन हो गया, लेकिन अगर हम यहाँ पर देखें तो स्टेटस अभी भी 6 अप्रैल 2024 ही नज़र आ रहा है। लेकिन मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि ऐसा भी कई बार इग्नू के अंदर होता है कि यहाँ पर डेट जरूर ना बदले, लेकिन आपका जो RESULT है वो अपडेट कर दिया जाता है। और बीच में कुछ दिनों पहले ऐसा हुआ था जब आपका रिवैल्यूएशन का RESULT अपडेट किया गया था, लेकिन यहाँ पर डेट जो है वो चेंज नहीं की गई है। तो बीच में एक दो बार ऐसा ज़रूर हुआ है कि जब कुछ स्टूडेंट्स का जो रिवैल्यूएशन का RESULT है वो अपडेट किया गया है। हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों में आपके लिए रिवैल्यूएशन के ऊपर जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरा है उनकी सभी की अपडेट जो है वो एक साथ जारी कर दी जाए। अगर ऐसा होता है कि 7 दिन बाद या 7 दिन या 8 दिन तक आपके लिए कोई भी RESULT की, grade card की या फिर रिवैल्यूएशन की अपडेट नहीं आती, तो उसके बाद जब नेक्स्ट अपडेट आती है तो उसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट का जो RESULT होता है उसको अपडेट किया जाता है। तो इसी तरीके से अब हो सकता है कि आपके लिए अगले 2 से 3 दिन के अंदर जो रिवैल्यूएशन है उसके RESULT की अपडेट आ सकती है, जिसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट जो होंगे उनका रिवैल्यूएशन का RESULT अपडेट किया जाएगा। तो आपकी तरफ से कोई किसी तरीके की मिस्टेक नहीं है। ये जो मिस्टेक है वो इग्नू की खुद की तरफ से है, यानी कि उनकी तरफ से लिंक अपडेट नहीं किया जा रहा है। तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अगले 2 से 3 दिन के अंदर आपके लिए जो रिवैल्यूएशन का RESULT है उसको अपडेट किया जाएगा, जिसमें आपका जो रिवैल्यूएशन का RESULT है उसको भी जारी कर दिया जाएगा। आप जिस दिन रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरते हैं उसके 30 से 40 दिन के बाद ही आपको एक्सपेक्ट करना चाहिए कि आपका जो रिवैल्यूएशन के RESULT है उसकी अपडेट आएगी। यानी कि अगर आपने पहली मई को, अगर आपने पहली अप्रैल को अपना रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरा था तो उसके 30 से 40 दिन के बाद यानी कि 10 मई के बाद ही आपको इस तरीके से एक्सपेक्ट करना चाहिए कि अब आपका जो रिवैल्यूएशन का RESULT है वो आने वाला है।
तो इस तरीके से आप खुद से चेक कर सकते हैं, एक अनुमान लगा सकते हैं कि आपका जो रिवैल्यूएशन का RESULT है वो कितने दिनों में आने वाला है। अगर आपने एक अप्रैल को अपना रिवैल्यूएशन का फॉर्म भरा किसी सब्जेक्ट का, तो 10 मई या 10 मई के बाद आपके रिवैल्यूएशन के RESULT की अपडेट आने के चांसेस हैं। उसी तरीके से आप खुद से कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितने दिन का टाइम जो है आपके लिए लगेगा। उसके बाद आपका जो ग्रेड कार्ड है और आपका जो December 2023 का theory exam result है वो भी आपके लिए अपडेट किया जा रहा है और आज हो सकता है कि आज शाम तक आपके लिए ग्रेड कार्ड और आपके December 2023 के theory exam result की आपको नई अपडेट देखने को मिल जाए। वैसे अब December 2023 का जो theory exam result है वो ज़्यादातर स्टूडेंट्स का अपडेट किया जा चुका है और उनका RESULT जो है कंप्लीट भी हो चुका है। अब मेनली आपका असाइनमेंट का RESULT आना बाकी है और एक रिवैल्यूएशन का फॉर्म जिन्होंने भरा है उनका RESULT आना बाकी है। असाइनमेंट का RESULT जो है आपका वो मई एंड तक अपडेट कर दिया जाएगा। मई एंड तक आपको वेट करना पड़ेगा, तब तक ज़्यादातर स्टूडेंट्स का जो RESULT है असाइनमेंट का वो उनके ग्रेड कार्ड में अपडेट कर दिया जाएगा और फिर आप अपना RESULT जो है चेक कर सकते हैं। वैसे असाइनमेंट में ज़्यादातर स्टूडेंट्स को फेल नहीं किया जाता, तो उसमें हर स्टूडेंट पास हो ही जाता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।